सो हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे इस चैनल super nerd में। तो जैसा कि हम लोग सभी जानते ही हैं कि कॉमिक्स के अंदर हमें काफ़ी सारे ओवर पावर्ड किस्म के सुपर हीरोज़ देखने को मिले हैं, लेकिन साथ ही साथ उन्हीं ओवर पावर्ड सुपर हीरोज़ के हमें और भी ज़्यादा ओवर पावर्ड इनकारनेशन और अल्टरनेट वर्जन्स भी देखने को मिले हैं, जहां अगर कोई सुपर हीरो बहुत ही ज़्यादा सायोनिक किस्म की एबिलिटीज़ पसेस करता है, बहुत ही ज़्यादा ओवर पावर्ड है, लेकिन अगर हमें उसका कोई पावरफुल वर्जन देखने को मिल जाता है तो उसकी एबिलिटीज़ और भी ज़्यादा एम्पलीफाई हो जाती है और भी ज़्यादा इन्हेंस हो जाती है। और सुपर हीरोज़ बैटलाइन के आज के इस एपिसोड में मैं दो कह सकता हूँ मार्वल और डीसी के काफ़ी ज़्यादा पावरफुल सुपर हीरोज़ के काफ़ी ज़्यादा पावरफुल वर्जन्स को आपस में कंपेयर करने वाला हूँ। आज की इस वीडियो में मैं कंपेयर करूंगा Space Punisher Hulk को Kingdom Come Superman के अगेंस्ट और जानेंगे कि इन दो ओवर पावर्ड सुपर हीरोज़ में कौन ज़्यादा पावरफुल निकल के आता है, कौन ज़्यादा सुपीरियर है। सो ये वीडियो सच में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। So without wasting any more time चलिए शुरू कर लेते हैं आज के इस अमेजिंग वीडियो को। तो गाइस हम लोग पहले बात कर लेते हैं Space Punisher Hulk की। अब Space Punisher Hulk मार्वल के मेन टाइमलाइन का पार्ट नहीं है, ये हल्क पार्ट है अर्थ 12091 का। और अगर देखा जाए तो इस हल्क के पास जो है फोर आर्म्स हैं, साथ ही साथ एक बोल्ड बॉडी है। अगर देखा जाए तो no doubt Space Punisher Hulk जो है हल्क के मोस्ट ओवर पावर्ड इनकारनेशंस में से एक निकल के आता है, जहां इसकी फीट्स जो है इसे बहुत ही ज़्यादा इनक्रेडिबल बना देती है और ये दिखने में भी काफ़ी ज़्यादा डरावना है। और साथ ही साथ Space Punisher Hulk जो है अपने प्रोस्पेक्टिव यूनिवर्स का, अपने खुद के यूनिवर्स का कह सकते हो कि गैलेक्टस के बाद सबसे बड़ा थ्रेट बताया गया है। अगर हम लोग गाइस बात करें Space Punisher की पावर्स एंड एबिलिटीज़ की, तो इसके पास वो सभी एबिलिटीज़ हैं जो हमें कह सकते हो कि नॉर्मल हल्क के पास देखने को मिली हैं, यानी कि इसके पास भी सुपर ह्यूमन लेवल की स्ट्रेंथ, स्पीड, रिफ्लेक्सेस और एजिलिटी मौजूद है। साथ ही साथ ये एक इनवनरेबल किस्म का कैरेक्टर निकल के आता है और कह सकते हो कि इसकी कोई नोटेड वीकनेस हमें देखने को नहीं मिली है। अब ऐसे जो है हमारा जो मेन हल्क है वो एक्चुअल में ब्रूस बैनर रहता है जो हल्क में कन्वर्ट हो जाता है, लेकिन Space Punisher Hulk के मामले में चीज़ थोड़ी डिफरेंट हो जाती है, जहाँ Space Punisher Hulk के जो है कह सकते हो बॉडी के अंदर ब्रूस बैनर कैद रहता है। अब अगर हम लोग देखें गाइस Space Punisher Hulk की फीट्स को, तो इसने जो है फैंटास्टिक फोर को जो है पूरे तरीके से ख़त्म कर दिया था अपने यूनिवर्स के अंदर। साथ ही साथ ये सेबर टूथ और डेडपूल को भी जान से मार चुका है। और इन सब के ऊपर से जो सबसे बड़ी फीट निकल के आती है Space Punisher Hulk की, वो ये है कि कॉमिक्स में इसने जो है छः ऑमनीपोटेंट वॉचर्स को जो है मारा था, वो भी बहुत ही ज़्यादा कह सकते हो कि तेज़ी के साथ, जहां वॉचर्स इसका कुछ भी नहीं बिगाड़ पाए थे। अब ये कह सकते हो कि एक्सेप्ट करना थोड़ा सा मुश्किल है कि ये जो वॉचर्स थे ये ऑमनीपोटेंट थे। हम लोग कह सकते हैं कि मे बी ये नाई ऑमनीपोटेंट कैरेक्टर्स होंगे, लेकिन कॉमिक में ऐसा दिखाया गया है, ऐसा साफ साफ स्टेटेड है कि Space Punisher Hulk ने जो है छः ऑमनीपोटेंट वॉचर्स को डिफीट किया था। और उस बेसिस से हमें यह पता चलता है कि Space Punisher Hulk एक काफ़ी बड़ा कंटेंडर निकल के आएगा किसी भी कैरेक्टर के लिए। और तुम लोग में से जिन लोगों को भी Space Punisher Hulk के बारे में नहीं पता था, उन लोगों को पता चल गया होगा कि ये कैरेक्टर कितना ज़्यादा स्ट्रांग है और कितना ज़्यादा खतरनाक है।
तो गाइस अब हम लोग बात कर लेते हैं Kingdom Come Superman की। Kingdom Come Superman जो है बिलोंग करता है अर्थ 22 से, जहां इसकी जो है कह सकते हो कि ओरिजिन काफ़ी ज़्यादा सिमिलर है हमारे बेस सुपरमैन की तरह, जहां ये भी एक एलियन रहता है जो डूम्ड प्लैनेट क्रिप्टॉन से बिलोंग करता है और स्मॉलविले में रेज्ड होकर आगे चल के कह सकते हो कि एक अमेरिकन सुपर हीरो में कन्वर्ट होते हुए हमें नजर आता है। अगर हम लोग गाइज नज़र डालें Kingdom Come Superman की पावर्स एंड एबिलिटीज़ की, तो इसके पास भी वो सभी एबिलिटीज़ मौजूद है जो बेस सुपरमैन यानी कि जो नॉर्मल सुपरमैन है हमारा वो पजेस करता है, जैसे कि Kryptonian physiology, super human level की स्ट्रेंथ, सुपर ह्यूमन लेवल की स्पीड, ड्यूरेबिलिटी और एजिलिटी। साथ ही साथ इसके पास हीट विजन और फ्रीज ब्रीच जैसी बाकी एबिलिटीज़ भी निकल के आती हैं। अब कॉमिक्स में Kingdom Come Superman की कुछ बहुत ही ज़्यादा इंसेन लेवल की फीट्स हमें देखने को तो नहीं मिली हैं, लेकिन ये ऑफिशियल है कि Kingdom Come Superman जो है बेस सुपरमैन से काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। जहाँ बेस सुपरमैन की फीट्स के बारे में अगर तुम लोग जानना चाहते हो तो तुम लोग मेरी ये वाली वीडियो देख सकते हो, जिसकी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी है। अब फिर भी अगर हम लोग नज़र डालें कि कुछ ऐसी बैटल फीट्स की जो हमें ये बताती है कि Kingdom Come Superman की कह सकते हो कि कैपेबिलिटी कहाँ तक होगी, तो उसने जो है एक बार हरक्यूलिस को बस एक ही पंच में नॉकआउट कर दिया था। जहाँ कह सकते हो कि अगर तुम्हें से किसी लोग को ये लगेगा कि हरक्यूलिस को नॉकआउट करना कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, तो इसी सेम हरक्यूलिस ने जो है सुपरमैन को जो है काफ़ी बुरी तरीके से बीटा था। और उस बेसिस से अगर तुम लोग देखोगे तो ये कहना सच में काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव है कि Kingdom Come Superman की जो ये फीट निकल के आती है वो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। साथ ही साथ हमारा Kingdom Come Superman जो है वो क्रिप्टोनाइट से रेजिस्टेंस पा चुका है, यानी बेसिकली क्रिप्टोनाइट का जो है उसके ऊपर कोई भी असर नहीं होता है, और इसीलिए कह सकते हो कि Kingdom Come Superman जो है बेस सुपरमैन से काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। साथ ही साथ इसने पोस्ट क्राइसिस सुपरमैन को बहुत ही बुरी तरीके से पीटा था, जहां उसने अपने एक ही पंच में इसे काफ़ी दूर फेंक दिया था। और इस वजह से तुम अंदाज़ा लगा सकते हो कि Kingdom Come Superman जो है सुपरमैन के सबसे पावरफुल वर्जन्स में से एक क्यों है। और इसी वजह से तुम्हें यह पता चल गया होगा कि Kingdom Come Superman एक काफ़ी अच्छा अपोनेंट निकल के आएगा Space Punisher Hulk के लिए। तो गाइज़ यहाँ पे मैंने बात कर ली है इन दोनों ही कैरेक्टर्स की पावर्स एंड एबिलिटीज़ की, कुछ फीट्स की, जिसकी वजह से तुम्हें अंदाज़ा लग चुका होगा कि ये दोनों कैरेक्टर्स क्या-क्या चीज़ करने के कैपेबल हैं। जहाँ Space Punisher Hulk जो है हल्क के सबसे स्ट्रॉन्ग वर्जन्स में से एक है, वहीं सुपरमैन के अगर सबसे स्ट्रॉन्ग वर्जन्स में से एक को देखें तो वो है Kingdom Come Superman. और इन दोनों में से ज़्यादा पावरफुल कौन है, अब हम लोग इस चीज़ को जो है डिस्कस करने वाले हैं। तो देखा जाए तो ये दोनों ही कैरेक्टर्स की कैपेबिलिटीज़ बहुत ही ज़्यादा इंप्रेसिव है और दोनों ही कैरेक्टर्स जो है कह सकते हो कि बेसिकली कोई नोटेड वीकनेस हमें इनकी देखने को नहीं मिली है और शायद ही कोई कैरेक्टर ऐसा होगा जो इन्हें काफ़ी बुरी तरीके से पीट सके। लेकिन फिर भी अगर इतने ज़्यादा मुश्किल सिनेरियो में मुझे इन दो कैरेक्टर्स में से किसी एक को विनर डिक्लेयर करना होगा तो ये थोड़ा मुश्किल होगा। लेकिन अगर हम लोग फीट वाइज देखें तो Space Punisher Hulk के पास एक काफ़ी बड़ा कह सकते हो कि एडवांटेज ये था कि उसने जो है एक ऐसी फीट दिखाई है जो बहुत से कैरेक्टर्स नहीं कर पाते हैं, यानी कि उसने जो है ऑमनीपोटेंट वॉचर्स को डिफीट किया था। और वहीं अगर हम लोग इसकी इस फीट को कंपेयर करें Kingdom Come Superman की बाकी फीट से, तो Kingdom Come Superman की कोई भी फीट इसके बराबर की नहीं है। अब देखो ये बात हो सकती है बहुत से लोगों को जो है पसंद ना आए, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग तो Kingdom Come Superman जो है इस बेसिस पे जो है Space Punisher Hulk को डिफीट नहीं कर सकता है, मे बी वो फिजिकल फाइट में Space Punisher Hulk को नॉकआउट कर दे, क्योंकि सुपरमैन की फिजिकल स्ट्रेंथ मतलब Kingdom Come Superman की फिजिकल स्ट्रेंथ बहुत ही ज़्यादा है। लेकिन अगर इन दो कैरेक्टर्स के बीच में एक रॉ फाइट होती है तो इसके चांसेस बहुत ज़्यादा है कि space Punisher Hulk Kingdom Come Superman की जान ले सकता है, जिस तरीके से उसने जो है नाइन ऑमनीपोटेंट वॉचर्स की जान ली थी। तो इसीलिए मेरे अकॉर्डिंग सुपर हीरोज बैटल लाइन के आज के इस एपिसोड का विनर Space Punisher Hulk है। सो गाइज ये थी वीडियो Space Punisher Hulk और Kingdom Come Superman को लेके। अब ये कंपैरिजन वीडियो का जो कह सकते हो कंक्लूजन था, ये मेरे ओपिनियन के ऊपर बेस्ड था, तुम्हारा ओपिनियन डिफरेंट भी हो सकता है यार। तो अगर तुम्हारा ओपिनियन जो है वो डिफरेंट है मुझसे तो कोई इसमें दिक्कत वाली बात नहीं है, तुम नीचे कमेंट सेक्शन में अपना ओपिनियन ऑब्वियसली शेयर कर सकते हो। बाकी अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई तो तुम इस वीडियो को अपना थम्स अप दे सकते हो, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हो, और चैनल पर अगर कहीं से भी नए आए हो तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब भी कर लेना। मैं मिलूंगा तुमसे ऐसे ही किसी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, stay tuned, stay awesome.